तो नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास भी ICICI Bank का चेक है और आप इसको अच्छे से फिल करना सीखना चाहते हैं तो आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप ICICI Bank के चेक को सही से फिल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरह से आप ICICI Bank के चेक को फिल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके चेक पर आपका सभी डिटेल होता है। यहाँ पर आपका ब्रांच होता है, आपका आईएफएससी कोड होता है, यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर होता है, आपका यहाँ पर नाम होता है। जिनका चेक होता है उनका सभी डिटेल चेक पर उपलब्ध होता है। यहाँ पर दोस्तों चेक को किस तरह से फिल करना है, यहाँ पर सबसे फर्स्ट में आपका हो जाता है D D M M Y Y, यानी कि आपको यहाँ पर डेट को फिल करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको लिखा हुआ मिलता है valid for three month only, यानी कि जिस डेट को यहाँ पर आप लिखते हैं उस डेट से अगले तीन मंथ के डेट तक आपका ये चेक जो है वो वैलिड रहता है, यानी कि अगले तीन मंथ के डेट तक आप किसी भी दिन जाकर बैंक में इस चेक को जमा कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको सही सही फिल करना है। आपको एक बात का हमेशा याद रखना है, जब भी आप चेक को फिल करते हैं थोड़ा सा समय देकर फिल करना है। थोड़ा सा भी गलती होता है तो इस चेक को आपको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाता है। यहाँ पर आपको सही सही फिल करना है और आपको ओवरलाइन कभी भी नहीं करना है। तो चलिए यहाँ से हम सही सही डेट को फिल कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको जब भी यहाँ पर फिल करते हैं आपको अच्छे से यहाँ पर सही सही से फिल कर लेना है। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पर सही सही यहाँ पर डेट को लिख लेते हैं। डेट लिखने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पर हम नेक्स्ट यहाँ पर फिल करने वाले डेट को कुछ इस तरह से आपको अच्छे से लिख लेना है। लिखने के बाद यहाँ पर आपका हो जाता है पे, यानी कि आप किसको यहाँ पर देना चाहते हैं। अगर किसी को चेक तो यहाँ पर उनका यहाँ पर नाम लिखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम अपने चेक के माध्यम से खुद ही हम पैसे को जमा करें या निकालें तो यहाँ पर आपको खुद का नाम नहीं, यहाँ पर आपको सेल्फ लिखना है। अगर आप हिंदी में फिल करते हैं तो स्वयं लिख सकते हैं। हम चाहते हैं किसी को चेक देना तो उनका यहाँ पर हम नाम लिखने वाले हैं। तो कुछ इस तरह से अगर आप किसी को चेक देते हैं तो उनका यहाँ पर नाम लिखना होगा। तो चलिए यहाँ से हम सही सही नाम लिख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप चाहे तो छोटे अक्षरों में भी लिख सकते हैं या बड़े अक्षरों में भी लिख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पर सही सही जो है वो नाम लिख लेते हैं। कुछ इस तरह से आपको सही सही और साफ साफ कभी भी फिल करते हैं, कोई भी फॉर्म को फिल करते हैं साफ साफ और सही सही फिल करना होता है। कुछ इस तरह से यहाँ पर हम यहाँ पर नाम लिख लिए। यहाँ पर काफ़ी स्पेस बच जाता है तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर कर देना है। इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कुछ इस तरह से आपको करना है। यहाँ पर नीचे में अब आपका हो जाता है रुपए, यानी कि कितने रुपए किसी को आप देना चाहते हैं, यहाँ पर आपको रुपए लिखना होता है। कुछ इस तरह से अगर आप हिंदी में फिल करेंगे तो पचास हज़ार रुपये मात्र लिख देंगे। अगर आप इंग्लिश में फिल करते हैं तो फिफ्टी थाउजेंड रुपये ओनली यहाँ पर आपको लिखना होगा। तो चलिए यहाँ से हम सही सही फिल कर लेते हैं।
कुछ इस तरह से हम यहाँ पर सही सही फिल कर लेते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सा समय अधिक देना है, आपको सही सही से यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। फिल करने कुछ इस तरह से आपको साफ साफ और सही सही फिल करना है। कुछ इस तरह से यहाँ पर हम फिल कर लेते हैं। कुछ इस तरह से आपको लिखना है। लिखने के बाद यहाँ पर नीचे में स्पेस बच जाता है। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर भी कर देना है। करने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको मिलता है रुपए का सिंबल। यहाँ पर आपको अंकों में लिखना होता है, तो कुछ इस तरह से आपको अच्छे से जो है वो अंकों में भी लिख लेना होता है। दोस्तों जब भी आप चेक को फिल करें, साफ साफ फिल करें, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। कुछ इस तरह से आपका चेक जो है वो बिल्कुल क्लियर नज़र आता है। कुछ इस तरह से दोस्तों चेक में अधिक चीज़ें फिल नहीं करनी होती हैं, केवल डेट यहाँ पर जिसको देना चाहते हैं उनका नाम, यहाँ पर आपको रुपए लिखना होता है। कुछ इस तरह से आपका चेक जो है वो फिल हो गया है। यहाँ पर दोस्तों आपका चेक जब भी फिल हो जाता है तो आपका जिनका चेक है उनका सिग्नेचर काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है चेक के द्वारा पैसे निकालने के लिए। अगर आप इस चेक को अभी किसी को देते हैं तो वो जो है वो इस चेक से पैसे नहीं निकाल पाता है, क्योंकि यहाँ पर जब भी आप सिग्नेचर नहीं करते हैं तो आपका सिग्नेचर यहाँ पर क्या है कि सिग्नेचर ही आपके बैंक में मिलाया जाता है। तो यहाँ पर हम सही सही सिग्नेचर कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह से हम सही सही सिग्नेचर कर लेते हैं। सिग्नेचर आपको वो करना है जो आपने बैंक अकाउंट खुलवाते समय सिग्नेचर किया था, उसी सिग्नेचर को सेम करना है, क्योंकि चेक के द्वारा जब भी पैसा निकाला जाता है तो आपका सिग्नेचर ही मिलाया जाता है। तो कुछ इस तरह से आपको सही से सिग्नेचर कर देना है। और दोस्तों कुछ इस तरह से आगे में फिल करने के बाद आपको पीछे में भी यहाँ पर कुछ इस तरह से मिलते हैं। यहाँ पर उनका यहाँ पर जिनको देंगे वो अपना यहाँ पर अकाउंट नंबर को फिल करेंगे, यहाँ पर नाम और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर। यहाँ पर नीचे में आपको क्या करना है, केवल यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देना है कुछ इस तरह से, जिस तरह से आपने आगे में सिग्नेचर किया। क्योंकि दोस्तों अगर आपका आगे का सिग्नेचर मैच नहीं करता है तो यहाँ पर आपको पीछे का भी सिग्नेचर मिलाया जा सके। तो कुछ इस तरह से आपको पीछे में भी एक सिग्नेचर कर देना है और कुछ इस तरह से आपका जो चेक है वो पूरी तरह से यहाँ पर फिल हो जाता है। अगर दोस्तों आप किसी को चेक देते हैं और आप चाहते हैं कि वो जो है वो केवल अपने खाते में ही पैसे को जमा करा सके, कैश यहाँ पर नहीं ले सके, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर डबल लाइन यहाँ पर आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से खींचना होता है। अगर आप इसको नहीं खींचते हैं तो जिसको भी आप चेक देते हैं वो चाहे तो यहाँ पर पैसे यहाँ पर नगद भी ले सकता है। अब यहाँ पर कुछ इस तरह से हम खींच दिए हैं तो ये चेक हम जिसको भी देंगे वो केवल अपने खाते में ही पैसे को ट्रांसफ़र कर सकता है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप काफ़ी आसानी से जो है वो आई बैंक के चेक को फिल कर सकते हैं और कुछ इस तरह से आप काफ़ी आसानी से किसी को चेक दे सकते हैं। तो दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे किस तरह से एक चेक को फिल किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहती। अगर दोस्तों किसी भी बैंक से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं इस तरह के एक और न्यू वीडियो में और न्यू टॉपिक के लिए आप जो है हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।